हिमाचिल प्रदेश के विभिन भागों में 23-25 फरवरी तक यलो अलर्ट जारी किया गया है मौसाम विज्ञान केंद्र शिमला के अनुसार इस दोरान तूफान चलने के साथ और ओलव रस्टी का पुनर अनुमान है पिछले 24 घंटे के दोरान प्रदेश के नियुमतम और अधिकतम तापमान में सामान्य से 3-4 डिगरी की बढ़ोत्री दर्ज की गई है शिमला में रविवार को मौसाम साफ रहा और बाजारों में रोनक रही मासम विभाग केंद्र के अनुसार 3 जिलो, चबा, कागडा और कुल्लू के लिए 23 फरवरी को येलो अलट जारी किया गया 24 फरवरी को साथ जिलो, उना, बिलासपूर, हमिरपूर, चमबा, कागडा, कुल्लू और मंडी के लिए येलो अलट है 25 फरवरी को नोजिलो, उना, बिलासपूर, हमीरपूर, चमबा, कागडा, कुल्लू, मंडी, सिमला और सिर्मोर के विभिन भागों में तूफान और ओलव रस्टी का अलट जारी किया गया है